पटना नगर निगम क्षेत्र से हमारे बीच में है उम्मीदवार पुष्पलता सिन्हा उर्फ पुष्पलता मणि पटेल जी। हम इनके इनसे जानेंगे नगर निगम चुनाव के बीच में क्या क्या और कौन कौन से ऐसे मुद्दे हैं, इन मुद्दों के बीच में यह जनता के बीच में जाने वाली हैं। पुष्पलता सिन्हा जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Bihari news में।
पहले तो पूरे पटना वासी को मैं प्रणाम करना चाहती हूँ और मेरा नाम पुष्पलता सिन्हा है। मैं लोगों के बीच आई हूँ क्योंकि मेरे लोग मुझे पसंद करते हैं। अपना काम कार्य से, व्यवहार से, स्वभाव से पसंद करते हैं लोग, इसलिए मैं आई हूँ और बहुत सा बहुत जगह पर बहुत लोगों से मैं मिली हूँ और उनका दुख सुख में साथ दी हूँ, तो लोग पसंद करते हैं। इसलिए लोग को कहना था कि आप मैदान में आइए और नगर निगम से खड़ा होइए मेयर पद के लिए।
तो ये वो काम रहा जैसे कि समाज के कई तबके के लोग हैं, वहाँ पे आप उनसे जुड़ी, उनके सुख दुख में साथ रही। उसके बाद जो है आपके मन में एक विचार आया कि हमें भी जो है क्षेत्र में जाना चाहिए और लोगों के बीच में आना चाहिए। तो आखिर वो कौन-कौन से ऐसे मुद्दे रहे, कौन-कौन से ऐसे समाज के क्षेत्र में आप गए, वहाँ कौन-कौन से ऐसे काम रहे जो कि आपने किया, उसके बाद आपको लगा कि नहीं हमें आम जनता के बीच में जाना चाहिए?
देखिए, तो तीन साल पहले जो पानी का पूरे पटना डूब गया, उसमें गरीब लोग मेरे इलाके में रहते हैं, बहुत सा नीचे के फ्लैट में रहते हैं, उन लोग के पास रहने के जगह नहीं था, यहाँ तक कि उनका बेड बिछावन भी डूब गया।
हम्म। हम्म। अच्छा।
बहुत लोग आए मेरे पास और कहे कि आप ऊपर वाला फ्लैट में रहते हैं, हमको भी बस रहने के लिए जगह दिए दीजिए।
हम्म।
लेकिन मैं जगह भी दी, खाना बना के उनको तीन दिन तक खिलाए, चार दिन तक उनको पानी, बिजली नहीं कट गया मेरे यहाँ।
हम्म। अच्छा।
पूरे मोहल्ला का तो पा, पानी का सुविधा नहीं था, फिर भी मैं बारिश तीन दिन पड़ते रहा लगातार, पानी अपने घर में ड्राम में जमा किए वर्षा के पानी, उसी पानी से हम खाना बना बना के लोगों को दिए और खिलाए।
अच्छा। हाँ, उस समय एक तरह से कह लें कि पूरे देश दुनिया के मीडिया में पटना था और वो बाढ़ की जो स्थिति थी, पटना पूरा डूब गया है, इस तरह की समस्याएं खूब रही।
मदद किए। जी। जी।
तो इस दौरान आपने लोगों की इस तरह से मदद की। हमारे कुछ देर पहले आपसे बातचीत हो रही थी, उसमें कोरोना काल के दौरान का जिक्र कर रही थी आप, उसके बारे में बताएं।
कोरोना काल देखिए, एनएमसीएच मेरे पीछे के जगह में है और वहीं पे हम लोग हैं।
जी।
तो एनएमसीएच में लोग आते थे गांव से, छोटे छोटे गांव से आते थे लोग, उनको खाना बना के हमने हॉस्पिटल में दिया। बहुत लोग मेरे जानकार भी आते थे, उन लोग के बहुत मदद किए हम लोग। नीचे रूम है मेरा, उसमें रहने के लिए भी दिए उनको, हॉस्पिटल जाके उनको खाना पहुंचाए, खाना खिलाए।
हम्म।
ऐसे ही बहुत बहुत जगह खाना भेजवाए भी, दूसरे जगह, दूसरे हॉस्पिटल में भी लोग आए तो गाँव से आते हैं तो कुछ लेके नहीं आते हैं।
हाँ।
लेकिन शहर में रहता है, उसको पूछते हैं कि हम आए हैं भाई तो हमको कुछ चाहिए, खाना पीना रहना।
हम्म हम्म।
तो वो हम लोग मदद किए, बहुत तरह से मदद किए उनको। मेरे हस्बैंड सोशल वर्क फ़ील्ड में बहुत पहले से हैं, उनके साथ मैं सीखी हूँ।
हम्म।
तेईस साल मेरा शादी का हो गया, उनके साथ रह के बहुत कुछ सीखी हूँ, इसीलिए मैं सोशल फ़ील्ड में आई हूँ।
अच्छा। अच्छा तो यही वो कारण है कि आपको जो है मेयर पद के चुनाव के लिए आपको जो है प्रेरित किया। पिछली दो घटनाएँ हैं, एक तो कोरोना काल और दूसरा जो है पटना बाढ़ के कारण जो डूबा, उस दोनों दौरान जो है आपने आम लोगों की मदद की और उसके बाद आपके मन में एक विचार आया कि हमें मेयर के पद के लिए जो है आगे आना चाहिए। चलिए आगे और बढ़ते हैं दूसरे सवाल की ओर कि ड्रेनेज सिस्टम को लेकर पटना में जो है ये जल जमाव की जो स्थिति उत्पन्न हो जाती है, आए दिन बरसात का समय आता है और पटना के जो लोग हैं उनके मन में ये रहता है कि अब हमारी गली डूब जाएगी, हम पानी के से कैसे निकल के जो है, कई तस्वीरें पिछले दिनों की हमने देखे थे, कई नेता मंत्री जो है वो किसी तरह से अपने घर से निकल के भागे थे। आप जब मेयर बनेंगी तो आप क्या करेंगी इन सब चीज़ों से बचाव को लेकर?
जो पानी का निकास है वहाँ अगर अच्छी से व्यवस्था हो जाए तो पटना में हमें नहीं लगता है कि पानी का जल जमाव हो।
जी। जी। हम्म।
और जो नाला बन गया है वो ऊँचा बन गया है, वो उसी लेवल में अगर कर दें तो वो पटना में पानी का जल जमाव नहीं होगा।
हम्म। राजधानी पटना में एक तो ड्रेनेज सिस्टम की समस्या, दूसरी जो समस्या है वो जाम की समस्या है, उससे कैसे निजात पाया जा सकता है, उसके लिए जो है आप क्या करेंगी?
सही ढंग से अगर गाड़ी चलाने वाला चलाएं, सही ढंग से जाएं तो जाम नहीं लगेगा। अगर जो गाड़ी रोड पे लगा के छोड़ देते हैं वो पार्किंग में अपने लगाएं तो जाम का सिस्टम नहीं होगा। बहुत जगह अतिक्रमण रहता है, उसे हटाने का कोशिश करेंगे हम। रोड को चौड़ीकरण जो है रोड उसको सुधारने के कोशिश करें कि रोड पर झुग्गी झोपड़ी जो रहता है, गाड़ी ट्रैक्टर ट्रक सब लगा के छोड़ देते हैं, उसे हटाने को कोशिश करेंगे हम कि जिससे जाम ना लगे।
हाँ, एक तरफ सरकार भी जो है पिछले कुछ दिनों से स्मार्ट पार्किंग की व्यवस्था की बात कह रही है, ऐसे में पुष्पलता उर्फ मणि पटेल जी का कहना है कि हम जो है लोगों को जागरूक करेंगे कि आप जो है एक स्मार्ट जो पार्किंग सिस्टम है उसके तहत आप अपनी गाड़ियों को पार्क करें और दूसरी जो अतिक्रमण की समस्या है सड़कों पर उससे जो है लोगों को निजात दिलाएंगे ताकि जो है लोग जल्दी से जो है अपने गंतव्य की ओर पहुंच पाएंगे। तो एक अच्छी सोच के साथ ये एक तो मेयर पद के लिए आगे आई हैं और उम्मीद करते हैं कि आगे भी जो है इस तरह के कामों को ये करती रहेंगी। अगला सवाल ये है कि आप जो है जब से चुनाव की घोषणा हुई उसके बाद से आप लोगों के बीच में कनेक्ट हो रही हैं, आ रही हैं, जा रही हैं, लोगों का क्या रिस्पांस है, लोग क्या कह रहे हैं आपको लेकर?
लोग बहुत अच्छा रिस्पांस दे रहे हैं और खुश हैं इस कबूतर चुनाव चिन्ह से, हमसे।
जी। जी।
और लोग लोग खुल के मदद करने के लिए तैयार हैं।
किस तरह का आशीर्वाद है? हाँ। क्या बोल रहे हैं? कुछ तो कुछ आशीर्वाद के रूप में क्या कुछ कहा होगा, कुछ ऐसी बातें होंगी जो आपको याद होगा?
उनको इच्छा है कि ये मेयर बन के आए, हम लोग इनको मेयर बनाएं।
जी।
उन्हें खुशी है कि हम समाज से जुड़े हुए हैं और मेयर पद के लिए आए हैं।
अच्छा। और वो जब आप चुनाव मैदान में गई, आपके मन में भी एक मैनिफेस्टो होगा, एक विचार होगा कि हम जब जाएंगे लोगों के बीच में तो उनको हम इन इन चीज़ों को लेकर हम उनके बीच में जाएंगे। कुछ वादे होंगे आपके, कुछ आपके मन में भी इच्छाएं होंगी कि हम समाज के लिए क्या करेंगे।
हाँ, उनका शिकायत रहता है गली नली के लेके, वो शिकायत रहता है, उनका शिकायत सुनते हैं हम और हम उनसे गुजारिश करते हैं कि जब हम बनेंगे तो आपका शिकायत दूर होगा।
हम्म। हम्म। आपसे जब हमारी बात हो रही तो कचरा प्रबंधन को लेकर आप कुछ बता रही थी, क्या है कचरा प्रबंधन और पटना नगर निगम को आप कैसे कचरा प्रबंधन से आप जो है उनको पैसे भी दिलवाने की बात कर रही थी और कह रही थी कि कचरा प्रबंधन से जो है एक तो सड़कों पे जो कचरा होता है उसे हम दूर करेंगे और उससे पैसे भी जनरेट करेंगे, ये दोनों चीज़ों को जरा समझाएं, क्या है ये?
कचरा जो जमा होता है पटना में, उसमें 50% प्लास्टिक होता है।
हम्म। हम्म।
उस प्लास्टिक से, प्लास्टिक को अगर नगर निगम इकट्ठा कर ले, हर घर से लोग प्लास्टिक, जैसे अखबार नहीं फेंकते हैं लोग, उसी तरह प्लास्टिक भी नहीं फेंकेंगे।
जी।
नगर निगम उसके पैसे तय कर देगी, किलो दो किलो घर में जमा करेंगे और प्लास्टिक नगर निगम के बंदे आएंगे, हर घर से इकट्ठा करेंगे पैसे देकर, तो लोग नहीं फेंकेंगे। और नहीं फेंकेंगे तो नाला भी जाम नहीं होगा, कचरा भी नहीं लगेगा और लोग को पैसा भी मिलेगा।
हम्म। हम्म।
और नगर निगम को उस प्लास्टिक से करोड़ों रुपए की आमदनी होने वाला है, क्योंकि जो डस्टबिन बनता है अभी 800 से 1800 में नगर निगम खरीदती है, हम बनेंगे तो 300 से 500 में डस्टबिन जो प्लास्टिक से बना हुआ रहेगा वो, वो मिल जाएगा।
तो कैसे दोनों के बीच में हमको लगता है कभी पाँच सौ रुपये का अंतर दिख रहा है, तो आठ सौ और तीन सौ रुपये का आप जिक्र कर रही हैं, तो वो
क्योंकि वो कचरा है, प्लास्टिक है, उसे साफ करके मैं रिसाइकिल करके बनाऊंगी।
जिस कचरे का जिक्र किया जा रहा है और जिस कचरे रखने वाले डब्बे का जिक्र किया जा रहा है, उसमें आप बता रही हैं कि सरकार जो है आठ सौ रुपये में खरीदती है, हम तीन सौ रुपये में खरीदेंगे। इन दोनों के बीच के बीच में जो अंतर है वो पाँच सौ रुपये का है, उसको आप कैसे दूर करेंगी? उसके लिए सरकार क्या कर रही है, आप क्या सोचती है?
सरकार बहुत पहले से पोलोथीन बंद कर रही है और नहीं हो रहा है, तो उसी को यूज करके हम डस्टबिन बनाएंगे तो अपना प्लांट से बनाएँगे, अपना प्लांट नगर निगम का होगा, फैक्ट्री उससे बनाएँगे तो कम लागत में वो डस्टबिन तैयार हो जाएगा।
हम्म। जी। हाँ, ये एक सरकार की तरफ से भी एक मुहिम चलाने की बात कही जा रही है।
जी।
आप भी जो कह रही हैं कि उसमें हम अपनी सहभागिता दिखाएँगे और कम पैसे में जो है उसको कैसे बेहतर किया जा सकता है, इन तमाम चीज़ों को लेकर आगे बढ़ेंगे। पूरे देश के साथ साथ प्रदेश में इन दिनों बेरोजगारी का एक बड़ा मुद्दा उभर कर सामने आया है। ऐसे में हमारे साथ है पुष्पलता मणि पटेल जी हैं, इनसे भी हम जानेंगे कि जब ये मेयर बनेंगी तो ये क्या करेंगी रोजगार को लेकर, रोजगार से संबंधित किन किन चीज़ों को लेकर जो है ये आगे बढ़ना चाहती हैं।
गरीबों के पास रोजगार की कमी होता है। न, जब मैं बनती हूँ तो हर साल बीस हजार, हर साल बीस हजार लोगों को रोजगार मिलनी चाहिए और वो मैं दूँगी।
क्या प्लान है आपके दिमाग में?
प्लास्टिक का इंडस्ट्री लगेगा, उसमें लोगों को रोजगार मिलेगा। नाला सीवरेज जो सुधारा जाएगा उसमें रोजगार मिलेगा। नगर निगम के गाड़ियाँ होंगे उसमें रोजगार मिलेगा, बस चलेंगे उसमें रोजगार होगा। बहुत सारे ऐसे प्लानिंग है। देखिए, मेरे शहर में गंगा किनारे में गंगा जी हैं, वो दो माह छोड़ के बरसात होती है तो भरे रहते हैं, लेकिन दो माह छोड़ के हमेशा सूखा बहुत जगह खाली रहता है। वहाँ पे हजारों लोगों को आमदनी रोजगार मिल सकता है। घूमने लोग आते हैं, वो वहाँ घूमने जाएँगे, वहाँ अच्छे व्यवस्था होंगे रहने सहने खाने पीने का, तो लोग घूमेंगे भी, एंजॉय भी करेंगे और गरीब को रोजगार भी मिल जाएगा।
तो रोजगार को लेकर इनके पास भी एक विजन है जिसमें कि मरीन ड्राइव जो कि पटना का एक इन दिनों कह लें कि पर्यटकों के लिए एक बेहतरीन स्थल बनता जा रहा है, वहाँ पे जो है उसको डेवलप करने की बात कर रही है। साथ ही साथ उन इलाकों में जो है रोजगार की भी बात कही जा रही है। और इसके बाद एक नए सवाल की तरफ फिर से, ये सवाल थोड़ा सा कठिन होगा क्योंकि महिला उम्मीदवारों को लेकर एक सवाल लगातार पूछे जाते हैं कि जब आप चुनाव जीत जाएंगी तो आपके पति जो है वो क्षेत्र में ज़्यादा सक्रिय हो जाएंगे, आप घर के कामकाज देखने में रह जाएंगे। ऐसे अमूमन आरोप भी लगते रहे हैं, कई फिल्में भी बनी हैं। तो इस पे आपका क्या कहना है और कैसे आप जो है समाज की मुख्य धारा में जुड़कर लोगों के बीच में काम करेंगी?
लोगों को लगता है कि हस्बैंड ही करेंगे, लेकिन नहीं, मैं करूंगी, सक्षम हूँ, मैं करूंगी।
हम्म।
हस्बैंड भी रहेंगे साथ में, लेकिन मैं करूंगी। मैं महिला की बात भी सुनूंगी, अपने कर्मचारी का बात भी सुनूंगी और मैं अपना कार्य करूंगी सही ढंग से।
तो मतलब घर भी देखेंगे और पूरे पटना वासियों को भी देखेंगे, दोनों की जिम्मेवारी आपके पास होगी।
जी जी जी।
पटना नगर निगम क्षेत्र के लोगों को अब क्या कहना चाहती हैं?
मेरा नाम पुष्पलता सिन्हा है और उर्फ पुष्पलता मणि पटेल है। अपने जमात के मैं इकलौता प्रत्याशी हूँ। कबूतर चुनाव चिन्ह है आठवें नंबर पर। प्लीज़ सब वोट दें और विजय बनाएँ। कबूतर शांति का प्रतीक है, मोहब्बत का पैगाम लेके आता है शहरवासियों के लिए, पटना शहर के लिए। बस लोगों से यही अनुरोध है कि वोट दें और कबूतर को जिताएँ।
तो ये थी हमारे साथ पुष्पलता सिन्हा उर्फ पुष्पलता मणि पटेल, जो कि अपने बातों को रख रही थी और नगर निगम चुनाव में मेयर पद की उम्मीदवार हैं। और इन्होंने अपने मैनिफेस्टो में साफ तौर पे कहा कि ड्रेनेज सिस्टम जो कि पटना में पिछले लंबे समय से खराब है, या फिर कचरा प्रबंधन हो, या फिर नाले के निर्माण को लेकर जितनी भी समस्याएँ हैं, इन सारी समस्याओं को दूर करने की बात कर रही है और कह रही है कि अगर हमारी जीत होती है तो हम घर से लेकर पूरे पटना को चमका देंगे।